पता है कोई उम्मीद नहीं है जीतने की, पता है चैंपियंस लीग से बोरिया बिस्तर पैक करके ऑलरेडी हम तैयारी कर चुके हैं बाहर जाने की, बस उस डिपार्चर के टिकट के ऊपर ठप्पा लगना बाकी है जो आज रात में लग सकता है। बट फिर भी बेशरम बनकर रात के डेढ़ बजे स्क्रीन के सामने बैठकर मैच को इस उम्मीद में देखेंगे कि कोई एक प्लेयर थोड़ा सा एम्बिशियस होकर आज खेल जाए, कोई एक प्लेयर एक मोमेंट क्रिएट कर दे और यहाँ पर बायर्न के अगेंस्ट विक्ट्री निकल आए। और भगवान अगर हम जीत रहे हो तो प्लीज़ कोपनहेगन वर्सेस galatasaray वाले मैच को ड्रॉ पर ही ख़त्म कर देना। हाँ, मतलब हम यूनाइटेड फैंस इस वक्त पर उस कदर के बेशर्मी लेवल पे पहुंच चुके हैं जहां पर हमें फ़र्क नहीं पड़ता कि सामने वाला हमारे बारे में क्या बोल रहा है। It's a state of delusion जहां पर आपको समझ में तो आ रहा है कि क्या हो रहा है, लेकिन फिर भी आप उस रियलिटी को एक्सेप्ट नहीं करना चाहते। यहाँ पर आज इस मैच डे में जाते में United bottom of the group बैठी हुई है ग्रुप ए में, जहां पर bayern munich के तेरह पॉइंट हैं, galatasaray और कोपनहेगन के पाँच पाँच पॉइंट है और यहाँ पर manchester united के महज चार पॉइंट है। और ऐसा नहीं है कि ये सिचुएशन में हम खराब फुटबॉल खेलकर पहुंच गए हैं या फिर हम जो मैचेस हारे हैं वहां पर हमने कुछ किया नहीं है। हम galatasaray वाला जो होम का मैच था वो हम विनिंग पोजीशन से हारे, देन कोपनहेगन वाला जो मैच था जो हमने ड्रॉ किया वो हम विनिंग पोजीशन से ड्रॉ करा के आए, वो वो एक्चुअली वो भी हारे, नॉट ड्रॉ कराया बट वो भी हारे। एंड देन यहाँ पर galatasaray का जो लास्ट गेम वीक था उसमें भी हम लीड कर रहे थे थ्री वन से और अल्टीमेटली हमने थ्री थ्री का ड्रॉ खेल लिया। And all thanks to our goalkeeper जिन्होंने हमारे इस ucl कैंपेन पर टांग उठाकर सूसू कर दी। एंड लास्ट ईयर जब डेविड डेहिया थे हमारे पास तो हमने उनको इसीलिए नया कॉन्ट्रैक्ट नहीं दिया था कि भाई आंद्रे onana आएंगे, चैंपियंस लीग फाइनल खेल कर आ रहे हैं, he knows what it takes to play for a big club and definitely sweeper keeper हमें एक चाहिए था, buildup from the back, ten Hag philosophy, वो सारी चीज़ें कंसिडरेशन में लेकर ही हमने onana को साइन किया था। लेकिन onana बिकेम दी रीज़न जिसकी वजह से हमें यूरोप से बाहर जाना पड़ रहा है। तो अगर मैं manchester united के रिकॉर्ड की बात करूं अगेंस्ट bayern munich तो वो खासा खराब रहा है। पिछले बारह चैंपियंस लीग के फिक्सचर्स में हमने bayern munich को महज दो बार हराया है, पांच ड्रॉ खेले हैं और पांच मैचेस हम हारे हैं। उनमें से जो दो विक्ट्रीज हैं उसमें से एक विक्ट्री तो आपकी चैंपियंस लीग के फाइनल में आई थी नाइनटीन नाइंटी नाइन में जब आपने ट्रेबल जीता था, और एक आपका नॉकआउट फिक्सचर आया था दो हज़ार नौ दो हज़ार दस में। यहाँ पर अगर मैं bayern munich के रिकॉर्ड की बात करूं तो bayern munich का रिकॉर्ड ओल्ड ट्रैफर्ड के ऊपर कुछ खासा अच्छा रहा नहीं है, क्योंकि यहाँ पर अगर मैं उनके ओल्ड ट्रैफर्ड पर रिकॉर्ड की बात करूं तो उन्होंने टोटल मिलाकर यहाँ पर पांच फिक्सचर्स खेले हैं और पांच में से उन्होंने तीन ड्रॉ खेले, एक वो हारे और एक उनको दो हज़ार एक में विक्ट्री मिली थी। बट इन पास्ट रिकॉर्ड को हम साइड में भी रखें और करंट सिनेरियो को कंसिडर करें तो यूनाइटेड डिफेंस अभी चैंपियंस लीग के इस करंट कैंपेन में वन ऑफ दी वर्स्ट है, सेकंड वर्स्ट है मैं अगर देखूं तो, अगर स्टैटिकल तौर पे यहाँ पर प्रेजेंट करूं। ऑन्टवर्प ने इन टोटल यहाँ पर पंद्रह गोल कंसीड किए हैं चैंपियंस लीग में और Manchester United second worst defence के साथ चौदह गोल कंसीड करके बैठी हुई है। Although on the other hand group stage में सबसे ज़्यादा गोल अपने ग्रुप में स्कोर करने वाली टीम भी यहाँ पर manchester united ही है, लेकिन उससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि यहाँ पर आपका जीडी जो है वो माइनस टू का है। अब अगर मैं इस साल के चैंपियंस लीग कैंपेन की बात करूं, manchester united ने शुरुआत ही बहुत ही नेगेटिव तौर पे की थी, जहां वो Bayern Munich के अगेंस्ट उनका जो पहला फिक्चर था अवे पर जाकर वो फोर थ्री से हार गए थे। स्कोर लाइन बयां नहीं करती कि यूनाइटेड उस मैच में कितना खराब खेली थी। We were all over the place thanks to Casemiro ने जो दो गोल स्कोर कर दिए, वहाँ से थोड़ी सी हमने अपनी जो प्राइड थी वो सेल्वेज की। लेकिन उसके बाद जब दूसरा गेम आया तो वहाँ पर आपने देखा कि galatasaray वाले मैच में हम लीड ले गए, दो हमने तीन बारी लीड लिया और उसके बावजूद हम यहाँ पर वो मैच हार गए थे। देन यहाँ पर उसके बाद जो अगला मैच हुआ था कोपनहेगन के अगेंस्ट, उसमें भी यूनाइटेड की परफॉर्मेंस जो थी वो इतनी कुछ खास नहीं थी। लास्ट मिनट पेनल्टी सेव करके आंद्रे ओनाना ने उस मैच में हमें तीन पॉइंट दिलाए थे। अब आप ये सोचो, वो एक मीम है ना कि भाई मारेंगे भी हम ही और बचाएंगे भी हम ही, वो सीन है आंद्रे ओनाना का कि इस पूरे चैंपियंस लीग कैंपेन में जो एक विक्ट्री आई है यूनाइटेड की, उसमें one of the main reason was Andre Onana की वो पेनल्टी सेव। और इस चैंपियंस लीग कैंपेन में जो हमने विनिंग पोजीशन से सात पॉइंट्स ड्रॉप किए हैं, वो कहीं ना कहीं आप बोलोगे उसमें सबसे बड़ा हाथ जो है वो आंद्रे ओनाना का ही रहा है। तो यहाँ पर इस गेम वीक में जाते में आंद्रे ओनाना के ऊपर खासा प्रेशर है। अब अगर मैं यहाँ पर बायर्न की बात करूँ, देखो बायर्न भी पिछला मैच अपना जो है फ्रैंकफर्ट के अगेंस्ट वो फाइव वन से हार के आई है। United on the other hand domestic fixture अपना थ्री नील से हार कर आई है बॉर्नमथ के अगेंस्ट। तो दोनों की ही जो सिचुएशन है वो काफ़ी ज़्यादा क्रिटिकल है इस वक्त पे। एंड येस, दोनों मैनेजर्स के ऊपर प्रेशर भी है। टूकल अपनी ब्रांड ऑफ फुटबॉल के लिए क्रिटिसिज्म झेल रहे हैं, ऑल्दो उनकी लीग में अभी पोजीशन जो है वो सेकंड है, बट और यहाँ पर चैंपियंस लीग में वो भी ग्रुप टॉपर्स के तौर पर क्वालिफाई कर चुके हैं नेक्स्ट राउंड में। बट स्टिल लास्ट ईयर नागल्समैन को इन्हीं सारी चीज़ों के लिए सैक किया गया था और टूकल के रिलेशन भी कुछ सीनियर फिगर्स के साथ जो है वो सही नहीं बताया जा रहे, क्योंकि कीरन कीरन ट्रिपियर जो है वो यहाँ पर क्लब छोड़ के जाना चाहते हैं और बहुत सारे अदर आपको नाम सुनने को मिल रहे हैं जो कि क्लब में यहाँ पर वो हेल्थी एटमॉस्फेयर एक्सपीरियंस नहीं कर पा रहे हैं। भाई यूनाइटेड की अगर मैं बात करूँ तो ten hag के ऊपर काफ़ी प्रेशर है, job is on the line आप कह सकते हो। मीडिया ये चीज़ बार बार बताने की कोशिश कर रही है कि ten hag की जॉब को खतरा नहीं है, खतरा नहीं है, लेकिन एट सम पॉइंट आपको पता ही है कि यूनाइटेड अगर चैंपियंस लीग से बाहर जा रही है, यूनाइटेड अगर लिवरपूल से हार जाती है और इस महीने में हमें विला और बाकी टीम से अगेंस्ट खेलना है, तो डेफिनेटली हम काफ़ी ज़्यादा अंडर प्रेशर रहने वाले हैं। और जैसे रिजल्ट्स हमारे आए हैं, जो लैक ऑफ कंसिस्टेंसी है हमारे गेम में, कहीं ना कहीं वो सारी चीज़ें पाइल अप होकर ten hag की सैकिंग की वजह बन सकती हैं। बट आज की अगर मैं टीम सिलेक्शन की बात करूं, क्या हमारी टीम होनी चाहिए, क्या लाइनअप के साथ हमें उतरना चाहिए, तो सबसे पहले तो Andre Onana in the goal, मतलब वो तो एक श्योर शॉट आपकी सिलेक्शन हो ही गई। देन राइट बैक के तौर पर I guess क्योंकि आपको गोल स्कोर करना है, आपको आउट स्कोर करना है बायर्न म्यूनिख को, तो आपके पास आज खोने को कुछ है नहीं। देख चलो अब यहाँ पर ना थोड़ा सा ये बात करने की कोशिश करते हैं कि यूनाइटेड का अप्रोच क्या होना चाहिए। हमें पता है कि हम यहाँ पर कुछ भी करेंगे हम सर्वाइव नहीं करने वाले, एक ही तरीके से हम जीत सकते हैं, एक ही तरीके से हम क्वालिफाई कर सकते हैं अगर हम यहाँ पर बायर्न को हरा दें। तो बायर्न को हराने के लिए आपको ज़्यादा चांसेस क्रिएट करने पड़ेंगे। उस केस में डेफिनेटली आप अपनी डिफेंस लाइन को एक्सपोर्ट ज़रूर करोगे, लेकिन हमारे पास यहाँ पर कुछ खोने को है नहीं बेसिकली। तो डेफिनेटली यहाँ पर ten hag का यही नो नॉनसेंस अप्रोच होगा कि let's just throw everyone up front और यहाँ पर ट्राई करते हैं बायर्न के डिफेंस को टेस्ट करने की, क्योंकि अगर फ्रैंकफर्ट ने ये चीज़ की है तो अगर हम यहाँ पर एक बेटर सिस्टम के साथ जाएंगे डेफिनेटली थोड़ा बहुत तो हम भी कर सकते हैं। और अपने खराब दिन पर भी हमने तीन गोल स्कोर किए थे बायर्न के अगेंस्ट, ऑल दो तब उनके जो कीपर थे वो नॉयर नहीं थे, अब नॉयर वापस आ चुके हैं। यहाँ पर अगर मैं राइट बैक के तौर पर बात करूं, Diogo Dalot has to be there because Wan Bissaka के एंड से आप उतना ज़्यादा क्रिएशन देखोगे नहीं, फाइनल थर्ड में इन्वॉल्वमेंट नहीं देखोगे। Although it's it's like choosing between the two goose. तो यहाँ पर अगर मैं दो खराब प्लेयर्स के बीच में एक थोड़ा सा ऑफेंसिवली बेटर प्लेयर की बात करूं तो Diogo Dalot will be there. अब देखो, मैं हर मैच डे में टीम सिलेक्शन के टाइम ये चीज़ बोलता हूं कि Raphael Varane needs to be there, Raphael Varane needs to be there, Raphael Varane needs to be there. But actually आज के मैच में अगर रफाल वरान नहीं स्टार्ट करते हैं in the absence of Victor Lindelof, यहाँ पर हमको पता है कि भाई आपको आ, अगर देखा जाए जॉनी इवांस अवेलेबल है, बट यहाँ पर क्योंकि आपने पिछले मैच में लूक शॉ को लेफ्ट सेंटर बैक खिलाया, आपने यहाँ पर जब उसको सब्सटीट्यूट किया तो आप जॉनी इवांस को लेकर आए। ये चैंपियंस लीग का फिक्सचर है, आपको पता है वहाँ पर बायर्न के पास कितने पेसी विंगर्स हैं, कितना उनके पास एक वर्ल्ड बड़ा वर्ल्ड क्लास प्लेयर है हैरी केन के तौर पर, तो डेफिनेटली आपको एक एक्सपीरियंस प्लेयर चाहिए होगा। Victor Lindelof is not the one जिसके साथ आप जाओगे। एंड डेफिनेटली यहाँ पर आपको क्योंकि लेफ्ट फुटेड सेंटर बैक चाहिए, आप यहाँ पर अगर जॉनी इवांस के साथ आगे बढ़ते हो भाई I don't think it would make any sense. आप थोड़ा सा अपना ईगो सॉलो करो, अपनी प्राइड सॉलो करो, give chance to Raphael Varane because that's what is needed. और यहाँ पर रफाल वरान और हैरी मैग्वायर चाहे कुछ भी करें आज के मैच में, but at least go with a lineup जो कि एक एक्सपीरियंस लाइनअप हो एंड डेफिनेटली जिसके पास बड़े गेम्स में खेलने का आप बोलोगे एक्सपीरियंस हो, जीतने का एक्सपीरियंस हो। तो यहाँ पर रफाल वरान और मैग्वायर मेरे दो चॉइसेस होंगे आज के मैच के लिए। एंड then अगर मैं आगे बढ़ूँ लेफ्ट बैक पोजीशन पर, Luke Shaw is the obvious choice. आप रेगियोन नहीं खिला सकते, डिफेंसिवली रेगियोन उतना बेटर नहीं है और बॉल कैरिंग के मामले में लूक शॉ से बेटर तो रेगियोन नहीं है। एंड यहाँ पर हमें पता है सेट पीसेस हमें जब लेफ्ट फ्लैंक से मिलते हैं तो लूक शॉ की इंपॉर्टेंस हमें कितनी ज़्यादा समझ आती है। तो यहाँ पर ये मेरी बैक फोर होगी। मिडफील्ड में I guess अब देखो लास्ट गेम में Amrabat was also all over the place, Scott McTominay तो was all over the place, but क्योंकि कल के मैच की प्रेस कॉन्फ्रेंस स्कॉट मैकटोमिने ने अटेंड की और काफ़ी बड़ी बड़ी बातें बोली हैं भाई, that everyone is backing the manager, there is nothing like toxicity in the dressing room और ये और वो। तो यहाँ पर I guess Scott McTominay will be there in the lineup. Although यहाँ पर मैं आमराबात और स्कॉट मैकटोमिने को दोनों को एक साथ नहीं देखना चाहता। I would want to see Kobbie Mainoo, थोड़ा composure on the ball, but that is what it is. यहाँ पर आपको क्योंकि ब्रेक करना है उनके बिल्डअप को, तो यहाँ पर आपको आमराबात की फिजिकल प्रेजेंस चाहिए है। और लेट्स से कि अगर इवान स्टार्ट करता है, मैं शॉक भी नहीं होऊंगा कि because that's what Ten Hag has been doing for so long now.
तो यहाँ पर आमराबात और आप बोलोगे Scott McTominay becomes the two obvious choices. और उसके बाद अपफ्रंट आपका ब्रूनो है, ब्रूनो तो स्टार्ट करेगा ही करेगा क्योंकि उसको लिवरपूल वाला गेम तो खेलना नहीं है बिकॉज वो सस्पेंड है उस गेम के लिए। तो ये मेरी मिडफील्ड होगी इस, इसमें। एंड डेफिनेटली आगे अपफ्रंट एंटनी की परफॉर्मेंस हर गेम में इंप्रूव हुई है, तो एंटनी को ड्रॉप करने का सेंस नहीं बनता बिकॉज मार्कस रैशफोर्ड और एंथनी मार्शल दोनों ने ट्रेन नहीं किया है, तो there is a high possibility that Marcus Rashford won't be available for selection. And in case Marcus Rashford is available for selection तब भी मैं यहाँ पर एंटनी को ही स्टार्ट दूंगा because we play better football, we play better offensive football without Marcus Rashford. तो यहाँ पर Garnacho as the left winger, Hojlund जिसने अभी तक पांच गोल स्कोर कर रखे हैं चैंपियंस लीग में, उसने खाता नहीं खोला है प्रीमियर लीग में। And these are the two sides of Rasmus Hojlund that I can't understand कि भाई यहाँ पर चैंपियंस लीग में ही has scored most number of goals and यहाँ पर अगर मैं बात करूँ प्रीमियर लीग में बंदे से खाता नहीं खुल पा रहा है। तो ऐसा नहीं है कि यूनाइटेड यहाँ पर एक अच्छे माइंडसेट के साथ जा नहीं सकती। मेरे ख्याल में आज आपके पास खोने को कुछ नहीं है। You know, just throw everything that you have got under your belt and just try to defeat Bayern Munich with the best possible of your abilities. आपको अपने टॉप ऑफ द गेम रहना पड़ेगा पूरे मैच में। अब देखो यूनाइटेड बॉर्नमथ के अगेंस्ट जब हारी है ना, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो थी कि आपने सेकंड बॉल्स बहुत लूज की। एंड देन बायर्न के अगर मैं मिडफील्ड की बात करूं, उनके पास किमिक है, गोरेट्स्का है, जो कि सेकंड बॉल जीतने में बहुत ज़्यादा माहिर हैं। एंड देन उनके पास एक highly defensive work rate provide करने वाला नंबर नाइन है हैरी केन के तौर पर, जो कि आप देखोगे उसका movement inside the box elite है, एरियल डुअल्स वगैरह में he is very good. And the most important thing is वो यहाँ पर जितना ज़्यादा गोल स्कोर कर सकता है उतना ही अच्छे से वो क्रिएट भी कर सकता है। They got two pacey wingers, Sane और कोमन, गनाबरी इंजरी के चलते फ्रैंकफर्ट वाले गेम में बाहर आए थे, उनके पास एलेक्स टेल वगैरह भी है, तो डेफिनेटली यहाँ पर उनके पास अच्छा स्क्वाड है। इस वक्त पे मैनचेस्टर यूनाइटेड सबसे ज़्यादा अंडर प्रेशर है। अगला गेम उनको लिवरपूल का खेलना है, वो तीन लगातार विक्ट्रीज नहीं सफ़र कर सकते, एक बॉर्नमथ के against, then Bayern Munich and फिर उसके बाद Liverpool. Ten Hag needs to make sure कि आज उनकी टीम फाइट करके सब कुछ थ्रो करके तब जाए यहाँ पर। टीम सिलेक्शन ऑन पॉइंट रहना चाहिए एंड ten hag की इन गेम मैनेजमेंट को बहुत आज इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, क्योंकि हमने बॉर्नमथ वाले गेम में कोई टैक्टिकल चेंज होता नहीं देखा था। एंड डेफिनेटली यहाँ पर बॉर्नमथ वाला गेम एक हमें क्लियर पिक्चर देता है कि इस वक्त पर ten hag कितना अंडर प्रेशर फील कर रहे हैं अपने आप को। इसीलिए उनके एंड से आपको वो आप बोलोगे मैच्योरिटी सब्सटीट्यूशन के टाइम पर, टाइमिंग ऑफ सब्सटीट्यूशन बहुत ख़राब रही है अभी तक ten hag की। आप चाहे जितने मैचेस उठाकर देख लो, इवन जब हम जीते भी हैं तब भी timing of substitution ten hag की बहुत एवरेज रही है। और वो चेल्सी वाले एक गेम ने हमें होप दिखाई थी। हम जितने भी मैचेस जीते हैं, ब्रेंटफोर्ड वाला या फिर आप शेफील्ड वाला बोल लो, उन सारे मैचेस में हमने हर बार यही बोला है कि हो सकता है इस गेम से हमारे अच्छे परफॉर्मेंस की शुरुआत हो जाए, बट हर गेम हमें एक सिर्फ उसके बाद वाला गेम हमें निराशा ही देकर गया है। It's high time United players realise the responsibility and ten Hag realises realises his responsibility कि उनसे क्या उम्मीद लगाए बैठा है फैन बेस। तो यहाँ पर I am expecting कि आज बस किसी भी तरीके से रेलेवेंस रेलेवेंसी की लड़ाई में हम थोड़ा सा एक अच्छा परफॉर्मेंस ड्रॉप कर दें, एंड अगर हम चैंपियंस लीग से बाहर जाते भी हैं तो हम एक अच्छी फाइट पुटअप करके जाएं। I don't care हम वन नील हारते हैं, टू नील हारते हैं या फिर हम ड्रॉ करते हैं, मैं बस अपनी टीम के प्लेयर से सब कुछ, मतलब आप बोलोगे ना कि अपना commitment level hundred percent throughout the ninety minutes देखना चाहता हूँ। बाकी उम्मीद तो देखो कोई नहीं है, बट हाँ रात में वॉच अलोंग ज़रूर करेंगे, तो मिलना मत भूलिएगा इस वक्त पे, मतलब रात के एक बजे हमारे इस चैनल के ऊपर, एंड साथ में बैठकर मैच देखेंगे, रोएंगे गाएंगे साथ में, अगर जीते तो सेलिब्रेट भी कर लेंगे, जिसकी चांसेस थोड़े कम है। बट हाँ इसी के साथ मैं आपसे लेता हूँ अलविदा, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, sayonara, up the fucking Reds, glory glory Man United.